अब गवर्नर थावचन गैलोट साम ने बुलाया है सिदर अमया जी को शपत लेने के लिए सिदर अमया शपत ले रहे हैं अब दूसरी बार करनाटरका के मुख्यमंत्री बनेंगे सीनिर लीडर 75 साल उम्र है उनकी OBC कुर्बा समाज से आते हैं दूसरी बार करनाटरका की कमान समाल रहे हैं इनकी बारे में बताया जाता है कि पॉपिलर लीडर है वाकई शिद्धर रामया यम्ब यसरिना नानू कानूरिन मूलका स्थापितवादा बारतदा सविधानदा विशेदल्ले निजवादा स्रद्धे मत्तु निष्टे यन्नु वंदेरुत्ते नेंदू मत्तो करनाट का राज्य दा मुख्यमंत्री आगे नन्ना करते वेगलननों सद्धा पूरुक वागे मत्तो अंतकरन पूरुक वागे निर्वैश उत्ते नेंदू सिदर अबया जो शपत ले रहे हैं रागवन सिदर अबया साब का राजरितिक सफर जेडियस से लेकर के कॉंग्रेस पार्टी तक काफी लंबा सफर रहा है सिद्रमया साब के बारे में क्या आम बातें जो हैं वो कही जाती है बताया जाता है कि बाके रियल सेंस में एक पॉपूरर लीडर है जी बिल्कुल देखिए सौरव जमीन से जुड़े नेता है आसा कहें तो गलत नहीं होगा लोक दल जो जन्ता पार्टी का एक संगंठन था वहां से इन्होंने अपनी राजनीती शुरू की थी चामुन देश्वरी पहले और बाद में डी लिमिटेशन के बाद वरुना ये द पहले दो बार डेपुटी सीम बने हैं आप दूसरी बार सीम बनने की शपत ले रहे हैं सबसे बड़ा जो इनके पक्ष में जो बात जाती है सौरव वो ये है कि यह अहिंदा मुवमेंट को रिवाइव करने वाले नेता बने अहिंदा मतलब अल्प संख्यक गलित मुस्लिम और पिछले लोगों को एक साथ लेकर चलने किया जो देवराज अर्ष जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर करनाटा का ने एक मुमन चालू किया था उसको इन्होंने रिवाइव किया उसके बाद ये उस वोट बैंक के सर्वे सर्वा बन गे एक तरह से कहें तो हालां कि 2018 में वो क्रेडिट सिद्रामया के हाथ नहीं किया लेकिन 2023 के चुनाओं में हमने देखा कि किस तरह से सिद्रामया ने उस वोट बैंक को वापस अपने पक्ष में किया उसके बावजूद इन पर भरोसा कायम है या कॉंग्रिस पार्टी दरती है इंसे देखे बरोसा एक चीज होता है और नीड एक और चीज होता है मजबूरी यह उनकी मजबूरी है क्योंकि जो जिस तरह से जो जब भी आपके संपादक कोर्रिस्पोंडने ने बोला था कि आहिंदा जिस किसम से सिद्रामया उसको अंडिस्टैंड करते हैं और उसको पास नहीं है डीके शुवकुमार एक बहुत ही अर्बेन किसम के हैं जो अच्छा कॉनवर्सेशन कर सकते हैं डील कर सकते हैं सिद्रामया वो जो सोशल डाइनामिक से उसको बहुत अच्छी तरह से मनिपिलेट करते हैं आप अभी कैबिनेट ही देख लीजे जो आठ मंत्री प्लस दो चीफ मिनिस्टर और डेपटी चीफ मिनिस्टर जो चुने गए हैं इन में से सिद्रामया कुरूबा हैं जो लगबग 8-9% के हैं डेपटी जो हैं डीके शेवकुमार वो कलिगा हैं इसमें हैरानी की पस एक बात है इसमें कि लिंगायत मेरे को बस एक दिखाई दे रहे हैं वो है M.B. PARTYLIS में बाकी जो हैं वो सब काफी सारे दलित मिनिस्टर जैं एक क्रिस्टिन मिनिस्टर हैं और एक मुसल्मान मिनिस्टर हैं बट इसमें क्या है कि मैं यह नहीं मानूँगा कि कॉंग्रेस की जो हाइए कमान्ड है वो आक्षिरी विश्वास रखता है पर मजबूरी तो जरूर है